आप एक pc खरीदते हैं या pc build करते हैं तो उसका cpu कैसे सेलेक्ट करेंगे, चलिए आज के वीडियो में इसी पर बात करते हैं। Hello friends, my name is Swapnil Srivastava और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल NAYI RAFTAAR। तो फ्रेंड्स, जब भी आप एक pc build करते हैं तो cpu आप सेलेक्ट कैसे करते हैं? या तो मैं amd का cpu लूँगा या intel का, पर यह तो बहुत बाद की बात है। उससे पहले बहुत से फैक्टर्स होते हैं जिनके साथ साथ आप, आप एक cpu को सेलेक्ट करेंगे। तो कौन-कौन से हैं वो फैक्टर, चलिए इसी पर बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपका बजट क्या है। आप जब एक pc खरीद रहे हैं तो उसका बजट क्या है, या फिर एक pc build कर रहे हैं तो प्रॉपर आपका cpu का बजट क्या है। सबसे पहले आपको वो देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मार्केट में प्राइस जो अभी cpu कंपोनेंट के बढ़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं। तो सबसे पहले आप ये डिसाइड कर लीजिए कि मुझे इस प्राइस रेंज में अपना कंप्यूटर लेना है या फिर cpu लेना है। एक बार जब ये डिसाइड हो जाए, फिर सबसे मेन फैक्टर आप ये देखिए कि फिजिकल कोर्स, आप जो cpu ले रहे हैं उसमें फिजिकल कोर्स कितने हैं। ये कोर्स क्या होता है कि जब अलग-अलग कोर्स होते हैं तो आप अलग-अलग प्रकार का काम एक साथ कर सकते हैं, यानी मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। ऐसा रूल तो नहीं है, बट जनरली जितने ज़्यादा कोर्स उतना ज़्यादा मल्टीटास्किंग हो सकता है, उतना अच्छा परफॉर्मेंस आपको मिलेगा। तो आप ये देख लीजिए कि आपके प्राइस रेंज में जो जो आप cpu आ रहे हैं उसमें जिसमें ज़्यादा कोर्स आपको देखने को मिल रहे हैं वो काफ़ी अच्छा होगा, आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो फैक्टर आप देखेंगे वो आएगा clock speed. Clock speed क्या होता है, ये कोर्स कितना स्पीड में काम करेगा, यानी कोई भी आप काम कर रहे हैं तो किस स्पीड में ये काम होगा, ये आपका होता है clock speed से आप इसको मेज़र कर सकते हैं। तो जितना ज़्यादा clock speed मतलब उतना फास्टली आपका काम होगा। तो इस चीज़ को भी कंपेयर कर लीजिए कि उसका clock speed ज़्यादा है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं आर्किटेक्चर के। तो आर्किटेक्चर ज़्यादा मैं टेक्निकल होकर नहीं बात करता, मैं आपको सिंपल सा बोल देता हूँ कि आर्किटेक्चर मतलब आप ये समझ लीजिए कि टेक्नोलॉजीज़ है। तो आप ये कोशिश करिए कि जब आज की डेट में आप cpu ले रहे हैं तो ऐसे आर्किटेक्चर या ऐसे टेक्नोलॉजीज मत लीजिए जो बहुत पुराने हैं, क्योंकि फिर वो आज के टाइम के साथ कंफर्टेबल नहीं हो पाएंगे। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिए कि आप आज जो भी cpu लेंगे उसका जो आर्किटेक्चर है वो आसपास का हो, लेटेस्ट हो या एटलीस्ट बहुत ज़्यादा पुराना ना हो। ये भी बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की, टर्बो बूस्ट या ओवरक्लॉकिंग, आप उसको जैसा भी बोल लीजिए। ये क्या होता है, जैसे मैंने आपको clock speed बताया कि एक बेस क्लॉक होता है, जनरली cpu उस clock speed तक जाकर आपका काम करता है, पर जब रिक्वायरमेंट हो तो वो क्या होता है, बूस्ट कर सकता है अपने आप को, मतलब अपने स्पीड को वो इन्हेंस कर लेगा ताकि आपका काम आराम से हो सके। तो वो ये बताता है कि किस हद तक इन्हेंस कर सकता है, किस हद तक वो आगे बढ़ सकता है, इसी को हम बोलते हैं टर्बो बूस्ट। तो आपको ये भी चेक करना चाहिए कि बेस क्लॉक क्या है और टर्बो बूस्ट क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है जब थोड़ा हाईली इंटेंस आप कोई काम करते हैं, तब इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है।
अब नेक्स्ट फैक्टर हम बात करेंगे tdp की। आप आज की डेट में सुनते होंगे कि cpu गर्म हो गया, हीट होता है, हीट होता है। तो ये tdp आपका वही होता है कि कितना एनर्जी आपका कंज्यूम कर रहा है आपका एक cpu, वो वहाँ पर क्लियरली मेंशन हुआ रहता है। तो जैसे 65 वॉट, 95 वॉट इस टाइप से ये रहता है। जितना ज़्यादा tdp मतलब उतना ज़्यादा वो हीट होगा, जितना ज़्यादा हीट होगा उतना ज़्यादा उसका परफॉर्मेंस थोड़ा स्लो होगा और फिर और भी बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं। हालांकि देखा गया है कि जितने ज़्यादा कोर्स आप लेंगे उतना ज़्यादा आपका tdp बढ़ेगा और जितने कम कोर्स रहेंगे उतने tdp कम होंगे। तो आप ये देख लीजिए कि अगर आप चार कोर वाले आप cpu ले रहे हैं तो उसमें अगर tdp किसी का कम है तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि वो उतना हीट होगा नहीं, और जब हीट होगा नहीं तो परफॉर्मेंस तो वो आपको देगा ही देगा। अब बात कर लेते हैं हम कैश मेमोरी की। एक cpu में आपका कैश मेमोरी भी होता है। जनरली ये एक एम बी से लेकर चार एम बी तक का होता है। तो आप इसको चेक कर लीजिए कि किसमें कैश मेमोरी ज़्यादा दिया हुआ है। एग्जैक्टली कैश मेमोरी क्या होता है, कोर्स क्या काम करते हैं, प्रोसेसर का क्या काम है, टोटल मैंने एक वीडियो अलग से बनाया है। अगर आपको डिटेल में जानना है तो मैं उसको आई बटन में लिंक कर देता हूँ, आप उसको भी देख लीजिए। बट यहाँ पर आपको कैश मेमोरी को भी चेक करना चाहिए। जितना ज़्यादा कैश मेमोरी एक cpu में होगा उतना फास्ट वर्क आपका एक cpu करेगा। अब आता है बात ब्रांड का। अब देखिए कि आपका काम किस टाइप का है, मतलब आपको काम क्या करना है अपने cpu में। कई जैसा होता है कि intel में आपका cpu उस टाइप के काम के लिए बेटर होता है, या फिर amd का cpu उस काम के लिए बेटर होता है। फिर वहाँ पर आप ब्रांड के साथ जा सकते हैं कि मुझे intel का लेना है या amd का लेना है। अब ये आप पर डिपेंड करता है। एक बार ये डिसाइड हो गया कि आपको intel का cpu लेना है या amd का, अब आपको देखना है कि आपको i3 लेना है, i5 लेना है या i7 लेना है, या ryzen 3 लेना है, ryzen 5 लेना है, ryzen 7 लेना है। ये डिपेंड करता है कि आपका काम क्या है और बजट क्या है। आपको जानना है कि आपके लिए कौन सा बेटर है, तो उस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसको भी मैं लिंक कर देता हूँ, आप देख लीजिए आपके लिए i3, i5, i7 या ryzen में कौन सा सीरीज़ आपके लिए बेटर रहेगा। फिर वहाँ पर आप इस चीज़ को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब बहुत मेन फैक्टर कि आपने i3 या i5 तो सेलेक्ट कर लिया, बट उससे भी मेन फैक्टर होता है कि generation, कि आप generation कौन सा लेंगे। तो देखिए जितना लेटेस्ट generation आप लेंगे उतना अच्छा परफॉर्मेंस आपका एक pc करेगा। तो कभी भी ध्यान रखिए कि आप जब भी कोई सी भी generation को ले, मतलब i3 ले चाहे i5 को ले, आपको लेटेस्ट generation या फिर एक आध generation पीछे तक ही लेना चाहिए। बहुत पीछे जब आप चल देंगे, मान लीजिए आप आज i5 लेते हैं और सेकेंड या थर्ड या फोर्थ generation ले लेते हैं, तो उसका कोई यूज़ ही नहीं है। उससे बेटर है कि आप i3 का टेंथ generation लीजिए, वो उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि तब आपको generation देखना बहुत ज़रूरी है। तो ये कुछ फैक्टर्स हो गए जब आप एक अपना cpu लेंगे, वहाँ पर आपको ये चीज़ देखना चाहिए। जब ये सारे फैक्टर्स को आप एक साथ कंसिडर करेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत अच्छा cpu आप सेलेक्ट कर पाए होंगे। और मैं होप करता हूँ कि आपको क्लियर हो चुका होगा कि आप जब भी आप pc लेंगे तो आप cpu कैसे सेलेक्ट करेंगे।
अगर आपका अभी भी कोई क्वेश्चन है cpu से रिगार्डिंग या pc से रिगार्डिंग, तो आप मुझे comment कीजिए, मैं आपको बिल्कुल रिप्लाई करूंगा। तो बस यही था आज के वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Take care.